हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के बारे में। आप सभी को पता है कि कल जब मार्केट ओपन हुआ तो मार्केट में एक बहुत ही भयंकर अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला और ऐसे कुछ स्टॉक्स भी थे जिन्होंने इस तेज़ी का सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाया, जिसमें से आपको yes bank और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक भी देखने को मिला। यानी कि इन दोनों स्टॉक में ही काफ़ी बड़े मूवमेंट्स थे, लेकिन इनके पीछे के जो रीजंस थे वो केवल मार्केट की अपसाइड मूवमेंट नहीं थी, इनके पीछे के रीजंस कुछ और निकल के आए थे। यानी कि जो दोनों के क्वार्टर टू की कुछ अपडेट्स आई थी वो इतनी ज़्यादा इम्पैक्टफुल थी कि उसका डायरेक्टली इम्पैक्ट इसके शेयर प्राइस पे पड़ गया। अब कल क्या हो सकता है, क्या क्या अपडेट्स हैं, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करने वाले हैं। आपसे जस्ट एक रिक्वेस्ट, अगर आप वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक जरूर कर दिया करो, क्योंकि जो हेट फैलाते हैं वो अपना काम जरूर करते हैं, वो कमेंट में अपने हेट कमेंट्स जरूर डालते हैं। तो फॉर सपोर्ट आप एक लाइक और एक अच्छा सा कमेंट जरूर कर दिया करो, सो that मुझे भी यहाँ से थोड़ी बहुत मोटिवेशन मिलती रहे। अब सबसे पहले आपको पता ही है कि कल का जो मार्केट था उसमें एक अच्छा खासा मूवमेंट आया था, यानी कि सेंसेक्स में करीबन ट्वेल्व हंड्रेड एंड सेवेंटी सिक्स का मूवमेंट था, निफ्टी फिफ्टी में थ्री एटी सिक्स पॉइंट्स का मूवमेंट था, निफ्टी बैंक में आपको थाउजेंड पॉइंट से ज़्यादा का मूवमेंट देखने को मिला, तो वहीं मिड कैप में 805 पॉइंट्स का अपसाइड मूवमेंट था। और कल अगर हम यहाँ पे बात करें तो ग्लोबल मार्केट भी काफ़ी अच्छा खासा मूवमेंट दिखा रहा था, दो परसेंट तीन परसेंट के आसपास। लेकिन अब यहाँ पे जैसे आज तो अपना इंडियन मार्केट क्लोज है, सबसे पहले आप सभी को और आपके परिवार को दशहरा की हार्दिक शुभकामनाएं। तो यहाँ पे अगर हम आज का जो ग्लोबल मार्केट का सिनेरियो देखें, यानी कि इंडियन स्टॉक मार्केट तो आज बंद है, लेकिन ग्लोबल स्टॉक मार्केट आज ओपन है, तो वहाँ पे क्या चीज़ें चल रही हैं तो आप यहाँ पे देख पाओगे। एस जी एक्स निफ्टी में केवल पॉइंट एट एट परसेंट का अपसाइड मूवमेंट है। स्ट्रेट टाइम्स अगर आप देखोगे तो point six one, D A X में गिरावट है, एफ टी एस ई में भी गिरावट है, यानी कि जो कल हमें मूवमेंट देखने को मिला था वो मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है। तो हो सकता है कल जब इंडियन स्टॉक मार्केट आपको ओपन होते हुए नजर आए तो ऐसा मूवमेंट ना देखने को मिले जो कि हमें कल देखने को मिल गया है। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ yes bank के ऊपर। Yes bank में अगर कल आप देखोगे पाँच परसेंट से ज़्यादा का अपसाइड मूवमेंट आया और ये जो उछाल था वो स्टार्टिंग ऑफ द मार्केट से ही था और ये कॉन्टीन्यूसली आपको देखने को ही मिलता रहा। यानी कि एक टाइम पे आपको यहाँ पे थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन जरूर देखने को मिली थी, लेकिन मूवमेंट आपको एक अच्छा खासा देखने को मिला और पाँच परसेंट से ज़्यादा का अपसाइड मूवमेंट एक दिन में देखने को मिल गया। शेयर ने यहाँ पे पंद्रह रुपये तक के लेवल टच कर दिए थे इस गिरावट में, लेकिन अब फिर से एक बारी सोलह रुपये बीस पैसे पर पहुँचते हुए नजर आया है। लेकिन अभी भी अगर हम यहाँ पे बात करें पिछला एक महीना अभी भी आपको खराब ही दिखाई देता है, करीबन तीन परसेंट के आसपास के नेगेटिव रिटर्न्स देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे पिछला छः महीना जो कि अभी तक 19 परसेंट के आसपास के पॉजिटिव रिटर्न्स दिखाता था, वो अब यहाँ पे आपको 24 परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न्स दिखा रहा है। तो ये एक अच्छी चीज़ है कि एक दो अगर ऐसे मूवमेंट आ जाते हैं तो जो दिवाली तक के टारगेट हैं बीस रुपये से बाईस रुपये तक के, वो शायद आपको अचीव होते नजर आ जाए बहुत ही जल्दी। लेकिन कंडीशन बस यही है कि मार्केट में जिस अकॉर्डिंग गिरावट आई है पिछले कुछ दिनों में, वो अब थोड़ी सी अगर थम जाती है तो डेफिनेटली ये टारगेट अचीवेबल दिखाई देते हैं। अब अगर आप देखोगे तो न्यूज़ निकल के आई थी कि आईडीएफसी फर्स्ट बैंक और yes bank के जो शेयर प्राइस हैं वो कल के दिन आठ परसेंट और पाँच परसेंट से बढ़ते हुए नजर आए। अब ऐसा क्या हुआ था, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जो सीन है वो ये है कि आईडीएफसी फर्स्ट बैंक और yes bank ने क्यू टू की कुछ अपडेट शेयर की, जिसमें अगर आप देखोगे तो दोनों ही बैंक के जो डेटा निकल के आए बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव थे और वो इतने ज़्यादा इंप्रेसिव थे कि एक्सपेक्टेशंस जो लगाई जा रही थी उससे बहुत ज़्यादा अपसाइड में देखने को मिला है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पूरी तरीके से आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के बारे में भी बताया गया है कि किस अकॉर्डिंग यहाँ पे जो चीज़ें हुई हैं या फिर सितंबर का जो क्वार्टर टू का रिजल्ट आया है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। रिजल्ट नहीं, जस्ट अपडेट्स आई, रिजल्ट तो अभी आना बाकी है, तो उसकी वजह से भी आठ परसेंट का अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल गया। आप यहाँ पे टोटली ज़्यादा हम आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के बारे में बात नहीं करेंगे, आप यहाँ पे पढ़ सकते हो कि कैसे कैसे इनके डिपॉजिट्स ग्रो करे हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, और कैसे इनके कासा ग्रो किया है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। मॉर्गेज बिजनेस के बारे में भी बताया गया है। तो ऐसे ही यहाँ पे yes bank के बारे में भी बताया गया है कि इनकी जो क्यू टू की बिजनेस अपडेट्स आई, इनके जो डिपॉजिट्स हैं वो तेरह परसेंट से ग्रो करते हुए नजर आए हैं। इनके लोन्स एंड एडवांसेस अगर आप यहाँ पे देखोगे तो eleven point six percent year on year basis से बढ़ते हुए नजर आए हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में भी थ्री पॉइंट फाइव परसेंट से इंक्रीज हुए हैं। बैंक के जो लोन्स एंड एडवांसेस थे वो यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि जून में कितने थे और अब सितंबर में कितने हो गए हैं। डिपॉजिट्स जैसा कि मैंने आपको बताया तेरह परसेंट से ग्रो किया है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी साढ़े तीन परसेंट की ग्रोथ है। वहीं अगर आप देखोगे कासा यानी कि current account and saving account भी आपको नाइनटीन परसेंट से इंक्रीज होते हुए नजर आया है। वहीं अगर आप देखोगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे चार परसेंट से इंक्रीज होते हुए नजर आया है। क्रेडिट टू डिपॉजिट रेशियो आपको यहाँ पे चीज़ें देखने को मिल रही है, कैसे कैसे कितना कितना रहा है। वहीं एलसीआर यानी कि लिक्विडिटी कवरेज रेशियो भी इनका ठीक ठाक ही है। और अगर हम यहाँ पे देखें तो चीज़ें कुछ ऐसी निकल के आती हैं कि अब जो एनालिस्ट हैं वो सारी चीज़ों को कंसीडर करके वो यही बोल रहे हैं कि यहाँ से जो आ, सबसे बड़ा टारगेट निकल के आता है वो निकल के आता है बीस रुपये का। लेकिन कंडीशन बस ये है कि मार्केट इतना ज़्यादा फ्लक्चुएशन ना दिखाए जितना पिछले पंद्रह से बीस दिनों में दिखा रहा है, क्योंकि फिर उस टाइम पे क्या होता है कि पैनिक सिचुएशन बनती ही बनती है। और ऐसा नहीं है कि जब ओवरऑल मार्केट में एक दो परसेंट का डाउन साइड आ रहा है तो yes bank वहाँ पे आपको पाँच या छः परसेंट का अपसाइड दिखाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, फ्लक्चुएशन देखने को मिल जाएगी। तो ये थोड़ी चीज़ें यहाँ से समझ के चलनी पड़ेगी।
वहीं अगर हम बात करें तो अभी इनके जो चीज़ें चेंज हुई हैं, यहाँ पे एक रिपोर्ट भी निकल के आई है जो Prashant Kumar rewriting the Yes Bank story कि कैसे कैसे चीज़ें यहाँ पे अब सही होते हुए नज़र आ रही हैं और कैसे कैसे यहाँ पे प्रशांत कुमार का सबसे बड़ा हाथ नज़र आता है yes bank की जो पोजीशन है उसको सही करने में। आगे यहाँ पे आपको पूरी तरीके से बताया जा रहा है कि कैसे रिजर्व बैंक ने रिकंस्ट्रक्शन स्कीम को अनाउंस किया था, उसमें यहाँ पे प्रशांत कुमार का नाम लाया गया था as a CEO of Yes Bank. उसके बाद कैसे कैसे चीज़ें यहाँ पे आई थी, यानी कि फ्रेश कैपिटल का इन्फ्यूज़न कैसे करना है और जो हमारी सबसे बड़ी यानी कि बैड लोन्स की दिक्कत है वो कैसे कैसे यहाँ पे चीज़ों को हटाना है, सही करना है, वो सारी चीज़ों का जो सबसे बड़ा क्रेडिट दिया जा रहा है वो दिया जा रहा है प्रशांत कुमार को। उन्होंने यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से चीज़ों को टैकल किया है। उन्होंने प्लानिंग और एग्जीक्यूशन भी काफ़ी ज़्यादा सही होती हुई नज़र आ रही है अभी तक तो। और जिस अकॉर्डिंग इनका बयान भी निकल के आया था कि क्यू थ्री के नंबर्स में, क्वार्टर थ्री के नंबर्स में आपको जो yes bank के एन पी एस हैं वो ज़ीरो नज़र आ जाएंगे, यानी कि उससे पहले पहले ही आपको ए आर सी वाला जो पार्ट है वो भी ख़त्म होते हुए नज़र आ जाएगा। तो मुझे जहाँ तक लगता है कि जब क्यू टू के नंबर्स आएंगे, यानी कि एग्जैक्ट जब रिजल्ट आएगा उस दिन आपको yes bank में एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है और जो बीस रुपये का टारगेट है वो शायद उस टाइम तक अचीव हो जाए, लेकिन मैक्सिमम जो लगता है वो दिवाली तक अचीव हो सकते हैं। और वहीं अगर हम बात करें क्यू थ्री तक, ये आपको तीस से पैंतीस रुपये तक का जो अपसाइड मूवमेंट है वो दिखा सकता है। बाकी ये तो जस्ट मेरा ओपिनियन है, हो सकता है ये बिल्कुल गलत भी हो। आपको क्या लगता है, आप जो भी आपकी थिंकिंग है कमेंट में आप जरूर बताइए। एक लाइक जरूर करिएगा, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग ऑफ वीडियो में भी आपको बताया था। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।